तो चुनावों के नतीजे आ चुके हैं और लगातार जो है ऊपर नीचे सीटें हो रही हैं। दोनों ही दल कांटे की टक्कर हो रही है दोनों ही खेमों में, इंडिया और एनडीए खेमों में। और बात अगर UP की करें तो UP की 80 लोकसभा सीटें हैं और यहां पर जो है कांटे की टक्कर दिखाई दे रही है। बीजेपी के लिए यहां पर कहीं ना कहीं निराशा की स्थिति उत्पन्न हो रही है, क्योंकि जिस 2019 में बासठ लोकसभा सीट समथिंग साठ से ऊपर जो लोकसभा सीट जो है बीजेपी ने जीती थी, लेकिन इस बार जो टक्कर दिखाई दे रही है वो बेहद कम है, क्योंकि यहां पर सपा यानी इंडिया गठबंधन जो है बीजेपी को कड़ी टक्कर देता हुआ दिखाई दे रहा है। कई सारी ऐसी सीटें हैं जहां पर सपा के उम्मीदवार आगे चल रहे हैं और कई सारी सीटें ऐसी हैं जहां पर इंडिया गठबंधन जो है आगे चल रहा है और एनडीए गठबंधन पीछे चल रहा है। हालांकि जो स्टार्टिंग में जो शुरुआत में पहले दावा किया गया था कि उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा सीटें हैं और कहीं बहत्तर सीट समथिंग जो है बीजेपी की आने वाली है, लेकिन इस बार जो नतीजे जो आ रहे हैं वो बेहद चौंकाने वाले हैं। और सीटों की बात करूं तो अभी तक 43 सीट समथिंग ऐसी हैं जहां पर एनडीए जो है आगे चल रहा है और 30 सीट ऐसी हैं जहां पर इंडिया गठबंधन जो है आगे चल रहा है, यानी लीड करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो दोनों ही खेमे लगातार ऊपर नीचे हो रहे हैं और वोटों की गिनती पर, और ये दर्शा रहा है कि विपक्ष ने जो चुनावी कैंपेन कैंपेन किया वो कहीं ना कहीं उससे जिस मुद्दों को लेकर वो चला था 2019 में पहले भटक गया था, लेकिन 2024 में वो सब कुछ दिखाई नहीं दे रहा। जो मुद्दे उठाए थे विपक्ष ने वो लगातार बेरोजगारी हो, चाहे महंगाई हो और कई सारे मोदी सरकार की स्कीम हो, उनको लेकर जो है हल्ला बोला था, वो जनता तक उन्होंने पूरा संदेश पहुंचाया और वो नतीजों में दिखाई दे रहा है। हालांकि अभी 12 बजे के बाद स्थिति जो है स्पष्ट हो पाएगी, लेकिन कहीं ना कहीं जो अगर ये सीटें अभी बीजेपी के लिए फंस रही हैं तो कहीं ना कहीं बीजेपी को ये सोचने पर मजबूर होना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि बीजेपी में डबल इंजन है, बाबा योगी हैं, प्रधानमंत्री Narendra Modi हैं और इसकी इन दोनों की जोड़ियों जोड़ी को बहुत ज़्यादा तवज्जो दी जाती है उत्तर प्रदेश में। अगर फिर भी ऐसे नतीजे आते हैं तो कहीं ना कहीं ये एनडीए के लिए, बीजेपी के लिए, खासकर प्रधानमंत्री Narendra Modi के लिए चौंकाने वाले हो सकते हैं। और ये स्थिति जो है बीजेपी के लिए एक रहस्यमय बोल सकते हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ, इसको सोचना पड़ेगा चुनावों के बाद कि कहाँ गड़बड़ी हुई, जनता तक या तो बीजे एनडीए का संदेश नहीं पहुंचा या फिर कार्यकर्ताओं को बूथ लेवल पर क्या गड़बड़ी हुई। तो फिलहाल आगे हमारी नजरें इस पर बनी रहेगी और लगातार जो आंकड़े हैं, जो नतीजे हैं, मैं आपको बताता रहूंगा और ये बताता रहूंगा कि इस बार कौन जो है सत्ता की कुर्सी पर बैठेगा, क्योंकि दोनों ही तरफ से महत्वाकांक्षा जो है वो बहुत ज्यादा है और लगातार गठबंधन जो है ये दावे करता रहा कि भाई हमारी दो सौ पचानवे सीट आ पाएंगी, लेकिन जिस तरीके से जो रुझान आ रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन है, इंडिया अलायंस है, वो बीजेपी को, एनडीए को टक्कर देता हुआ दिखाई दे रहा है।